आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और सभी बच्चों का फेवरेट पनीर रोल, या आप Frankie भी इसे बोल सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है, हर सभी बच्चों को बहुत पसंद भी होता है। आप उनके ब्रेकफास्ट में दे सकते हैं या फिर आप लंच बॉक्स में दे सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस रेसिपी को। हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनी, Soni Food Style में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। पनीर रोल बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़ा सा बर्तन लेंगे, उसमें एक कप मैं आटा डाल रही हूँ, नॉर्मल गेहूं का आटा, और उसके साथ एक कप मैंने मैदा लिया है। कोई भी आप एक कप सेट कीजिए, उसी से सारी चीज़ें लेनी है। अब आधी छोटी चम्मच हम नमक डाल लेंगे, मिक्स कर लेंगे इसे, और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका आटा लगा लेंगे। नॉर्मल आटा जैसे रोटी के लिए या फिर पराठे के लिए हम आटा लगाते हैं, हल्का सा सॉफ्ट आटा लगा लेते हैं। टोटल इसमें आधा कप पानी लग जाएगा। तो आटा मैंने लगा लिया है, देखिए बिल्कुल सॉफ्ट आटा है। थोड़ा सा हम घी लेंगे और इसे दो से तीन मिनट अच्छे से मसल मसल कर चिकना कर लेंगे। और अब इसे ढक कर पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। तो चलिए अब स्टफिंग तैयार करते हैं। उसके लिए एक पैन लेंगे, उसमें एक चम्मच मैंने तेल डाल लिया है, आधी छोटी चम्मच ज़ीरा डाल लेंगे। साथ ही साथ मैंने यहाँ प्याज लिए हैं, एक प्याज लिया है जिसके पेटल्स मैंने ले लिए हैं, या मोटा मोटा कट कर लेंगे। तो इसे भून लेते हैं दो से तीन मिनट के लिए और गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। साथ ही साथ मैंने एक मिर्च ली है जिसको बारीक कट कर लिया है, इसे भी भून लेंगे हम। अगर आपको मिर्च ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा ले लीजिए, कम है तो कम ले लीजिए। अब मैंने कुछ यहाँ सब्जी ली है, तो सबसे पहले मैंने आधा कप यहाँ शिमला मिर्च ली है जिसे चौकोर टुकड़ों में कट कर लिया है। तो इसे भी भून लेंगे हम दो मिनट के लिए। साथ ही साथ मैंने यहाँ गाजर ली है, तो गाजर भी डाल लेते हैं। गाजर को मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में लंबे लंबे पतले पतले टुकड़े कर लिए हैं, या जूलियन जिसको बोलते हैं। तो इसे भी हम भून लेंगे करीब करीब दो से तीन मिनट के लिए। साथ ही साथ पत्ता गोभी डाल लेंगे। सब्जियां आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा, मैंने कुछ मापा नहीं है, ऐसे ही डाल ली हैं सब्जियां। तो भून लेंगे इसे। अब मसाले डाल लेंगे। तो एक चम्मच मैंने यहाँ लाल मिर्च पाउडर लिया है, कश्मीरी लाल मिर्च ली है जिससे बहुत ही अच्छा कलर भी आएगा। एक चौथाई छोटी चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ नमक लिया है। मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। एक चम्मच मैंने यहाँ लहसुनी चटनी ली है। लहसुनी चटनी की वीडियो मैंने आपके साथ पहले शेयर की है, तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, तो आप चेक कर सकते हैं कैसे लहसुनी चटनी बनाते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और इसके अलावा आपको कुछ भी डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम पनीर डाल लेते हैं। तो यहाँ मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है।
दो चम्मच मैं यहाँ टोमेटो केचप डाल रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। मिक्स कर लेंगे। तो स्टफिंग बनकर तैयार है। थोड़ा सा हरा धनिया डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे और इसे हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। अब आटे को चेक कर लेंगे। आटा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। एक से दो मिनट मसल लेंगे और लोइयाँ बनाकर हम तैयार कर लेते हैं। देखिए नॉर्मल जैसे रोटी के लिए हम लोई बनाते हैं ऐसे ही। अब थोड़ा सा सूखा आटा लेंगे और इसे बेल लेंगे जैसे रोटी बेलते हैं। रोटी से थोड़ा सा बड़ा हम इसको बेलेंगे क्योंकि इसमें स्टफिंग डालने वाले हैं, तो थोड़ा सा हम बड़ा ही इसे बेल लेंगे और बिल्कुल पतला रखेंगे जैसे नॉर्मल रोटी होती है एकदम ऐसा। और बना लेते हैं। बिल्कुल रोटी की तरह हम बनाएंगे, रोटी से थोड़ा सा बड़ा बनाएंगे इसे। सारी ही रोटियां हम बेल कर तैयार कर लेंगे बिल्कुल ऐसे ही। अब सेक लेंगे। तवा गरम कर लिया है मैंने। तवे को लो फ्लेम पर रखना है और इसे सेक लेंगे दोनों तरफ से। देखिए इसका हल्का सा कलर चेंज हो गया है तो इसे पलट लेते हैं हम और थोड़ा सा घी लगाकर हम इसे सेक लेंगे दोनों तरफ से। जैसे हम पराठा सेकते हैं एकदम ऐसे ही। पराठे पर थोड़ा ज़्यादा घी लगाते हैं लेकिन इस पर थोड़ा सा कम घी लगाएंगे हम। दोनों तरफ से ये हल्का हल्का सेक लेंगे, ज़्यादा नहीं सेकना है, हल्का हल्का बस इसका कलर चेंज आए, चेंज हो जाए लेकिन कच्चा ना रहे। तो ये हो गया है, इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। दूसरा भी ऐसे ही हम सेक लेते हैं। तो दूसरा डाल दिया है। देखिए इसका कलर चेंज हो गया है तो इसे भी पलट लेंगे और इसे भी सेक लेंगे थोड़ा सा घी लगाकर दोनों तरफ से। ज़्यादा क्रिस्पी नहीं बनाना है, जैसे पराठे को हम क्रिस्पी बनाते हैं ऐसा नहीं बनाना है, हल्का हल्का ही हम इसको सेक लेंगे पर कच्चा नहीं रहना चाहिए। तो दोनों तरफ से इसको भी सेक लिया है मैंने, निकाल लेते हैं। सारे ही रैप हम ऐसे ही बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए मैंने इसको बना लिया है अच्छे से। अब स्टफिंग डाल लेंगे। तो एक हम रैप लेंगे और उस पर मैंने हरी चटनी लगाई है। नॉर्मली ये मैंने धनिया, पुदीना और हरी मिर्च और मसाले डालकर चटनी बनाई है। अब थोड़ा सा हम टोमेटो केचप डाल लेंगे या आप चाहें तो यहाँ मेयोनीज़ भी डाल सकते हैं, वेज मेयोनीज़, जो भी आपको पसंद हो। थोड़ी सी हम स्टफिंग डाल लेंगे। स्टफिंग अपने हिसाब से कम या ज़्यादा आप रख सकते हैं। डाल लेते हैं। थोड़े से मैंने यहाँ अनियन स्लाइस लिए हैं तो डाल लेंगे। यहाँ आप अपने हिसाब से सैलेड रख सकते हैं। थोड़ी सी मैंने पत्ता गोभी ली है, आप चाहें तो खीरे ले सकते हैं, टमाटर ले सकते हैं, ककड़ी ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। थोड़ी सी मैंने गाजर रख ली है। थोड़ा सा चीज़ डाल लेंगे जिससे बहुत ही अच्छा टेस्टी लगेगा ये, जो बच्चों को बहुत पसंद होता है, तो ये ले लेंगे। और अब इसे हम रोल कर लेते हैं। एक तरफ से उठाएंगे और इसको ऐसे रोल कर देंगे। और यहाँ मैंने सिल्वर फॉइल लिया है तो ये हम लपेट लेंगे।
ऐसे बच्चों को बहुत पसंद होते हैं और बच्चे बिल्कुल आराम से खा लेंगे। तो ऐसे हम बनाकर तैयार कर लेते हैं और भी हम ऐसे ही बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए, आप ऐसे लंच बॉक्स में रख सकते हैं बच्चों के लिए। तो सारे ही मैंने बनाकर तैयार कर लिए हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पनीर रोल बनकर तैयार हुए हैं। आप ऐसे ही अपने बच्चों के लिए बना सकते हैं, वो झट से सारी चीज़ें खा लेंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे उन्हें। उम्मीद है आज की ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो ढेर सारी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसे फैमिली में, फ्रेंड में। अगर चैनल सबको सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कर लीजिए जिससे नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।